हेलो, तो बैंक निफ्टी का चार्ट यहाँ पे है एंड हम आज की वीडियो में देखेंगे कि दस रुपये का चीज़ अगर आप परचेस करते हो तो वो हंड्रेड रुपीज़ कैसे हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है एंड ये कौन से दिन देखने मिल सकता है। तो ये आपको मिलेगा Expiry वाले दिन, यानी कि Expiry वाले दिन अगर आप कोई अपडेट परचेस करते हो टेन रुपीज़ का तो वो सीधा सीधा हंड्रेड रुपीज़ भी हो सकता है। इस अपडेट को क्या बोलते हैं? सबसे पहले तो इस अपडेट को बोलते हैं हीरो एंड ज़ीरो अपडेट। अब हीरो एंड ज़ीरो अपडेट, इसका नाम से ही आपको पता चल जाता होगा कि अगर ये हीरो बनता है तो हमारा जो प्रॉफिट अर्निंग है वो काफ़ी हो सकता है एंड अगर ये ज़ीरो बनता है तो जो हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट रहेगा, जैसे कि दस रुपये अगर हमने लगाया है तो दस रुपये ज़्यादा से ज़्यादा हमारा ज़ीरो हो सकता है यहाँ पे। अगर ये हो गया तो ये सीधा हंड्रेड भी हो सकता है। चलिए थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से हीरो ज़ीरो काम करता है एंड हीरो ज़ीरो के रूल्स क्या होते हैं, उसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होते हैं। सबसे पहले तो अगर हम देखेंगे ना तो यहाँ पे ये जो होता है इसका नाम होता है हीरो एंड ज़ीरो। अब इसे चलने के लिए अगर आप सभी को पता है कि बैंक निफ्टी में किस तरीके से काम चलता है, एक लॉट के अंदर मिलता है पच्चीस क्वांटिटी। ओके, आई होप आपको इतना तो पता होगा कि बैंक निफ्टी के एक लॉट के अंदर हमें देखने मिलते हैं पच्चीस क्वांटिटी। अब इसे अगर हमें ट्रेड करना है, देखिए उसके साथ में आप हमारा टोटली फ्री टेलीग्राम वाला जो चैनल है हमारा, इसमें आकर के ज्वाइन कर सकते हो। सिक्सटीन थाउजेंड मेंबर्स इसके अंदर ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। यहाँ पे भी हमने मॉर्निंग में एक लेवल अपडेट दिया था जिसने काफ़ी बढ़िया से प्रॉफिट अर्निंग भी हमें दे दिए है। फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव से निकलता है तो लगभग सिक्स हंड्रेड एटी तक का हाई ये लगा देता है। चलिए बात करते हैं कि इस तरीके से हीरो जीरो का अपडेट हमें यहाँ पे देखने मिल सकता है। यहाँ पे ये देख सकते हो आप, हमारा टोटली फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक है, तो यहाँ से भी आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। अभी अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो जो बैंक निफ्टी होता है ना, तो बैंक निफ्टी के हीरो जीरो को काम करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है वो समझो। हीरो एंड ज़ीरो, अभी अगर इसे काम करना है तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि बैंक निफ्टी में क्या चीज़ें होती है। तो बैंक निफ्टी में अगर आप एक लॉट परचेस करते हो तो उसके अंदर आपको मिलता है पच्चीस क्वांटिटी मिलता है, ठीक है। ये कितने में मिलता है आपको? एक लॉट के अंदर आपको मिलता है पच्चीस क्वांटिटी। और आप कितने का ट्रेड लेने वाले हो यहाँ पे? आप यहाँ पे लेने वाले हो दस रुपये वाला, ठीक है। तो दस रुपये वाला ट्रेड आपको यहाँ पे लेना है, एक लॉट लेना है आपको, मतलब कि पच्चीस क्वांटिटी। अगर आप एक लॉट लेते हो, एक लॉट के साथ अगर आप काम करते हो ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी के साथ में, तो आपका जो इन्वेस्टमेंट लगेगा लगभग टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ हो जाएगा, ठीक है। मतलब आप इन्वेस्ट कितने करने वाले हो? टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़। उसके साथ में अगर ये टेन रुपीज़ आपका हो जाता है हंड्रेड रुपीज़, तो जो आपको फाइनली जो प्रॉफिट मिल सकता है वो कितना मिलेगा? टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। अगर ये टेन रुपीज़ हंड्रेड रुपीज़ होता है तो अब आप पूछोगे अगर इसके होता है तो इसका मतलब क्या ये होता है या फिर नहीं होता है? तो इसका जवाब है ये होता भी है एंड ये नहीं भी होता है। तो टोटली हंड्रेड पे तो कभी-कभी जाता है तो वो दिन काफ़ी बढ़िया दिन होता है, बड़ा मोमेंट उस दिन होता है, तब ये हंड्रेड हो जाता है। लेकिन अगर उस दिन ज़्यादा बड़ा मोमेंटम नहीं हुआ तो ये फोर्टी, 50 एंड 70 तक भी जाता है। तो अभी हम ये समझते हैं कि 40, 50 एंड 70 तक वाला मूव हम किस तरीके से यहाँ पे कैप्चर कर सकते हैं। देखिए अभी अगर आप इसे परचेस करते हो टेन रुपीज़ पे एंड ये मूव इस तरीके से चल रहा है, लेकिन बैंक निफ्टी में अगर फास्ट वाला मोमेंटम आता है तो ये क्या होगा, ये जो टेन रुपीज़ है ये सीधा आपका थर्टी रुपीज़ हो जाएगा। एंड उसके बाद में अगर ये डाउनफॉल करता है तो ये वापस आपका हो जाएगा फिफ्टीन रुपीज़। यहाँ से अगर ये निकलता है तो ये जाएगा लगभग आपका सेवेंटी रुपीज़ पे। सेवेंटी से ये वापस आ सकता है लगभग आपका थर्टी फाइव के आसपास। थर्टी फाइव से अगर ये निकलता है तो ये नाइन्टी हो सकता है। तो मतलब ये जो हीरो जीरो वाला मूव होता है इसके अंदर आपको रिस्क मैनेजमेंट करके चलना पड़ता है। अगर ये टेन रुपीज़ पे आप यहाँ पे परचेस करते हो तो ये तुरंत आपका यहाँ पे एक कुछ मिनटों के अंदर यहाँ पे ये दस रुपये का आपका सीधा चालीस रुपये भी हो सकता है। अगर अगर आप यहाँ पे देखोगे रिटर्न वाइज तो अगर ये दस रुपये का चालीस रुपये भी हो गया तो आपका जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया है वो लगभग यहाँ पे चार गुना हो गया। कितना हुआ? चार गुना आपका पैसा यहाँ पे इंक्रीज ऑलरेडी हो चुका है। फोर टाइम्स, डबल ट्रिपल चौ गुना आपका पैसा हो गया यहाँ पे। लेकिन ये हीरो जीरो के लिए मोमेंटम कैसे लगते हैं? अब अगर आप ये वाला मोमेंटम देखोगे, ये ग्रीन कैंडल देखिए कितना बड़ा है, बहुत बड़ा ग्रीन कैंडल है। लगभग मेरे हिसाब से ये डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट के आसपास का कुछ मोमेंटम हमें होगा यहाँ पे। अगर ऐसी जगह पे अगर आप ये हीरो जीरो प्लान करते हो, फिर चाहे वो दस रुपये का हो, बीस रुपये का हो या फिर चालीस रुपये का हो, वो जितना भी आप लो, अगर आप चालीस रुपये का लेते हो तो उसका मोमेंटम थोड़ा और फास्ट होगा, मतलब कि वो सीधा दो सौ हो सकता है, दो सौ के बाद चार सौ, पाँच सौ और कभी-कभी तो ये आठ सौ भी हो जाता है। लेकिन ये सब मूव मिलने के लिए आपको क्या चाहिए? Fast moment. अब इतना अगर ये मोमेंट आप सोच रहे हो कि ये पाँच सौ हो जाए, आठ सौ हो जाए, तो आप सोच लो कि अगर ये डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का मूव में आपको ये मूव मिल रहा है तो छह सौ से सात सौ पॉइंट का मूव अगर आपको मिल गया एक दिन के अंदर, तो आप सोच लो कि ये जो फोर्टी है ये तो कितना तेजी से भागेगा। क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन होता ही है ना, ये जो मोमेंटम आपको मिलती है वो फा, फास्ट मोमेंटम होती है। इसका जो हर एक चीज़ का लाइव मार्केट अपडेट होता है ना, वो आपको यहाँ पे मिलता है हमारे टोटली वाले फ्री जो है यूट्यूब चैनल में, जिसके अंदर thirty one thousand eight hundred members already join कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल के अंदर ज्वाइनिंग नहीं किया तो आप भी यहाँ पे आकर के जो है वो ज्वाइनिंग कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको लाइव मार्केट का टोटल अपडेट मिलता है एंड किस तरीके से मोमेंटम होने वाली है, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए होने वाला है, हर एक चीज़ का अपडेट आपको यहाँ पे मिलता है। एंड ये है हमारा टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल। इसमें अगर आपको ज्वाइनिंग करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसके अंदर आसानी से ज्वाइनिंग कर सकते हो। ये भी टोटली फ्री है। यहाँ पे भी हीरो जीरो के बारे में अपडेट आपको मिलेगा। एंड यहाँ पे देखिए अब हमारे पास इंपॉर्टेंट मोमेंटम कौन से होने वाली है, कौन सी जगह पे हमारे पास ओआई का डेटा यहाँ पे काफ़ी निकल के आ रहा है। तो लगभग फोर्टी फोर थाउजेंड वाली लेवल एक ऐसे लेवल से जहाँ पे हमारे पास ओआई का डेटा काफ़ी ज़्यादा निकल के आ रहा है। लगभग two lakh eighty three thousand thirty eight thousand के आसपास का जो ओआई का डेटा हमारे यहाँ पे निकल के आया हुआ है।
उसके बाद में अगला जो डेटा यहाँ पे निकल के आया हुआ है ओआई साइड में, वो है लगभग वन लाख नाइन्टी सेवन थाउजेंड का। तो one lakh ninety seven thousand and उसके बाद में टू लाख थर्टी एट थाउजेंड, ये काफ़ी बड़े हाई ओआई का डेटा आप यहाँ पे कह सकते हो। कौन सा? हाई ओआई का डेटा। अभी अगर यहाँ पे हाई ओआई का डेटा आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है तो इसका मतलब क्या हो जाता है, अगर ये हाई ओआई का डेटा यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ पे आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ये वॉल्यूम का इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है। तो वॉल्यूम इसका three lakh eighty one thousand and three lakh nine thousand के आसपास का आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। उस हिसाब से आपको यहाँ पे भी देखना पड़ेगा कि मार्केट मोमेंटम 1,96,000 का आसपास का मूव दिखा रहा है 44,000, 43,900 के आसपास। तो ये सब चीज़ें आपको थोड़ा एनालिसिस करना पड़ेगा, तब जा करके आप थोड़ा मार्केट का ट्रेंड का भी एनालिसिस यहाँ पे कर सकते हो। अब उसके बाद में हम ये भी देखेंगे कि मार्केट सेंटीमेंट ओवरऑल क्या है, क्या मार्केट सेंटीमेंट निगेटिव होता है या फिर मार्केट सेंटीमेंट पॉजिटिव होता है, किस तरीके से आप आइडेंटिफाई यहाँ पे कर सकते हो। ये देखिएगा यहाँ पे जो मार्केट सेंटीमेंट अभी चल रहा है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, ये पूरा का पूरा एक साइडवे मार्केट है, साइडवे मार्केट जोन यहाँ पे आपको क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा होगा, है ना। यहाँ से किस तरीके से मार्केट मोमेंटम कर रहा है, क्या कर रहा है, ना तो मार्केट ज़्यादा ऊपर जा रहा है ना तो मार्केट ज़्यादा नीचे जा रहा है। ये मोमेंटम को हम कहते हैं कि साइडवे प्लस वोलाटिलिटी। इसके अंदर साइडवे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, वोलाटिलिटी जो होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है यहाँ पे। हाँ, इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, प्रेफरेबली ये चीज़ यहाँ पे की जाती है कि यहाँ पे ट्रेड करना अवॉइड कर सकते हो। ट्रेड हम कहाँ पे करते हैं, जहाँ पे हमें बड़े मोमेंटम मिलते हैं। बड़े मोमेंटम जब हमें मिलते हैं तो जो प्रॉफिट अर्निंग हमारा होता है वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हो जाता है। जैसे कि ये वाला मोमेंट जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है बड़ा मोमेंटम। हाँ, अगर आपको चाहिए छोटे-छोटे मोमेंटम कैप्चर करना तो आप वो भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से ऊपर का नीचे का मोमेंटम, जिसे हम कहते हैं स्कैल्पिंग मोमेंटम। अगर आपको स्कैल्पिंग वाले मोमेंटम कैप्चर करना है तो आप वो भी कर सकते हो, बट ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको मोमेंटम कैप्चर कौन सा करना है। तो जैसे मैंने बताया कि जो हीरो एंड जीरो वाला ट्रेड यहाँ पे होने वाला है उसके बारे में अपडेट कल यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा प्रीमियम मेंबर के साथ में। अगर आपने ज्वाइनिंग नहीं किया तो आप भी यहाँ पे आकर के ज्वाइनिंग कर सकते हो। हीरो जीरो का अपडेट प्रीमियम मेंबर के साथ अपडेट कर दिया जाएगा। उसके साथ में लाइव मार्केट में कौन सी लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाली है उस चीज़ का हर एक डिटेल्ड एनालिसिस आपको यहाँ पे मिलता है हमारे यूट्यूब चैनल में, तो यहाँ पे आकर के भी आप ज्वाइनिंग कर लीजिएगा। एंड उसके साथ में जो हमारा टोटली Free Telegram चैनल है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इसमें ज्वाइनिंग ज़रूर कर लिया।